वक्त कम है, जितना दम है उतना लगा दो। कुछ लोगों को मैं जगाता हूँ, कुछ लोगों को आप जगा दें। हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel onlinegkgs classes में। तो फ्रेंड्स, इससे पहले हमने एक वीडियो बनाया था कि जीवाणु से होने वाले रोग कौन-कौन से हैं और उसे ट्रिक से कैसे याद करेंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि विषाणु से होने वाले कौन-कौन से रोग हैं और उसे कैसे हम लोग याद करेंगे। इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन जो है RRB, NTPC and SSC और, और अदर्स एग्जाम में जो है क्वेश्चन आते रहते हैं। क्वेश्चन इस प्रकार से आते हैं कि विषाणु से होने वाले कौन-कौन से रोग हैं और ऑप्शन में कोई एक दिया हुआ रहेगा और तीन अदर ऑप्शन दिया रहेगा। क्वेश्चन इस प्रकार से भी आते हैं कि इन्हीं रोग में से किसी एक रोग को दिया हुआ रहेगा और कहेगा कि ये रोग जो है किस वायरस या विषाणु से होने वाला है, किन से होने वाला है। तो उससे आपको जब तक ये रोग जो है याद नहीं होंगे तब तक आप जो है उस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो चलिए आज के वीडियो में हम आपको बताते हैं कि विषाणु से होने वाले रोग को कैसे याद करते हैं। मात्र पाँच मिनट में आप लोग जो हैं विषाणु से होने वाले रोग को याद कर पाएंगे, वो भी एकदम बेहतरीन ढंग से और बेस्ट ट्रिक से। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, विषाणु से होने वाले रोग जो हैं एड्स हैं, चेचक हैं, इन्फ्लुएंजा हैं, हर्पिस हैं, डेंगू हैं, ट्रेकोमा हैं, मेनिजाइटिस है, यहाँ पे खसरा है, रेबीज़ है, गलसुआ है, पीलिया है, छोटी माता है, पोलियो है। सो गाइस, इतने सारे जो हैं विषाणु से रोग होते हैं। विषाणु को हम लोग इंग्लिश में वायरस भी कहते हैं। तो अब इसको कैसे याद करना है, चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने ट्रिक की तरफ। तो देखिए मेरा ट्रिक क्या है। सो गाइस, ट्रिक मेरा है, ये चाचा इन्हें डांट मत खरे गाल पर छाप। This is a trick. इस ट्रिक को जो है हम लोगों को दो से तीन बार अपने मन में बोलना है। ए चाचा डा-, इन्हें डांट मत हमें खरे गाल पर छाप दे। ए चाचा इन्हें डांट मत खरे गाल पर छाप दे। ए चाचा इन्हें डांट मत खरे गाल पर छाप दे। सो फ्रेंड्स, अगर आप इस ट्रिक को अपने मन में दो से तीन बार अगर आप रिवाइज करते हैं, उसके बाद जो है आपके मन में क्वेश्चंस जो है, इमेजेस जो है बनने लगेंगे कि ए से क्या होता है। तो ए से देखिए यहाँ पे एड्स होता है। चाचा का पूरा अर्थ है कि चाचा से यहाँ पे चेचक होगा, यहाँ पे ई से इन्फ्लुएंजा होगा, ह से हर्पिस होगा, ड से डेंगू होगा, ट से ट्रेकोमा होगा। मत से मतलब है यहाँ पे कि मत से क्या है, तो मत से यहाँ पे मेनिजाइटिस होगा, ख से यहाँ पे खसरा होगा, यहाँ पे देखिए रे से रेबीज होगा, गाल से यहाँ पे क्या मतलब है कि गाल से गलसुआ होगा, यहाँ पे देखिए पर का मतलब है, पर का पूरा अर्थ है यहाँ पे पीलिया। यहाँ पे छ से छोटी माता होगा और यहाँ पे प से पोलियो होगा। दे जो है सेंटेंस को बनाने के लिए यानी सेंटेंस को पूर्ण करने के लिए इसे दिया गया है। सो गाइस अगर इस वर्ड को आप जो हैं दो से तीन बार अपने मन में रटेंगे यानी मन में बोलेंगे तो आपको जो है ये ट्रिक याद हो जाएगा और ट्रिक से जो है ये रोग सारे याद हो जाएंगे। याद हो जाने के बाद जो है आप कभी भी आप कभी भी जो है इस ट्रिक को और इस रोग को नहीं भूल पाएंगे। और विषाणु से होने वाले जो भी रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे उसे जो है।